जय हिंद, Bundelkhandnews24 में आपका स्वागत है। आइए बढ़ते हैं झांसी से कुछ मुख्य खबरों की ओर।
कुख्यात अपराधी लेखराज यादव को कस्टडी से छुड़ाने की साजिश में जेल में बंद पूर्व विधायक दीप नारायण सिंह की मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही हैं। इस बार उनके खिलाफ सीधे मौजूदा विधायक जवाहरलाल राजपूत ने शूटरों के जरिए हत्या की साजिश का आरोप लगाते हुए मुकदमा दर्ज कराया है। साजिश में दीप नारायण का सहयोग करने के आरोप में पुलिया नंबर 9 निवासी सपा नेता सज्जन सिंह यादव के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कराया गया है। सज्जन यादव पहले से ही पुलिस हिरासत में है। बता दें कि गरौठा से पूर्व सपा विधायक और मौजूदा भाजपा विधायक में सियासी लड़ाई के बाद आज मौजूदा विधायक जवाहरलाल राजपूत खुलकर सामने आ गए। विधायक राजपूत ने पुलिस को तहरीर देते हुए बताया कि उन्हें गरौठा निवासी रविंद्र राजपूत का एक सीलबंद पत्र मिला, जिसमें लिखा था कि पूर्व विधायक दीप नारायण द्वारा उनकी व उनके बेटे की हत्या की साजिश 28 सितंबर 2022 को रात 11 बजे पुलिया नंबर 9 निवासी सज्जन यादव के घर रची जा रही है। हत्या के लिए हरियाणा से 5 लाख रुपए में शूटर बुलाए गए हैं। 1 लाख रुपए पेशगी की दी गई है। विधायक ने हत्या की आशंका जताते हुए सुरक्षा बढ़ाए जाने की मांग की है। इन धाराओं में दर्ज हुआ मुकदमा। प्रेमनगर पुलिस ने गरौठा विधायक की तहरीर पर दीप नारायण सिंह यादव व सज्जन सिंह यादव के खिलाफ धारा 115, 506, 120 बी के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। सज्जन सिंह को प्रेमनगर पुलिस ने 14 अक्टूबर को ही पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया था। प्रेमनगर प्रभारी निरीक्षक संजय शुक्ला के अनुसार मुकदमा दर्ज किया गया है। अब अग्रिम जांच की जा रही है। फिलहाल पूछताछ के बाद सज्जन यादव को छोड़ दिया गया है। जांच में जो तथ्य सामने आएंगे विधिक कार्यवाही की जाएगी।